हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे और अपना बहुत अच्छे से ख्याल रख रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही मज़े की, बहुत ही टेस्टी, एकदम मुँह में घुल जाने वाली सॉफ्ट लड्डू की रेसिपी लेके आई हूँ और उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको बेहद पसंद आएगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं ये लड्डू मैंने कैसे बनाया है। सबसे पहले एक बॉल में लेंगे एक कप भर के सूजी। ये मोटी वाली सूजी है, आप मोटी या पतली कोई भी सूजी ले सकते हैं। अब इसमें मैं डाल दे रही हूँ दूध, दो कप भर के मैं दूध डाल रही हूँ। एक कप सूजी है तो दो कप जाएगा दूध। और इसे बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। मिक्स करने के बाद फ्रेंड्स इसको कवर करके मैं आधे घंटे के लिए रखूँगी, जिससे कि सूजी अच्छे से फूल जाए। इसमें सबसे मेन काम यही होता है कि दूध में सूजी को फुलाना होता है। तो इसे मैं कवर करके आधे घंटे के लिए रख रही हूँ। अगर आपके पास टाइम है तो आप एक घंटे के लिए भी रख सकते हैं। आधे घंटे पूरे होने के बाद मैं देख रही हूँ सूजी बहुत अच्छे से फूल चुकी थी। फिर इसको मिक्स करके साइड रख रही हूँ। अब एक कढ़ाई में मैं डालूँगी घी। घी है चार टेबल स्पून के करीब। अब इसमें मैं डाल रही हूँ कुछ कटे हुए ड्राई फ्रूट्स, जो भी आपको ड्राई फ्रूट्स पसंद हैं इसमें डाल सकते हैं। तो इसको कट करके फिर मैं गरम घी में डाल रही हूँ इसे और इसे फ्राई करूँगी जब तक कि किशमिश फूल न जाए। जब किशमिश ऐसे फूल जाएगा फिर आप सारे ड्राई फ्रूट्स को निकाल लीजिएगा। लो फ्लेम पे ही इसे रोस्ट कीजिएगा वरना ये जल जाएगा। अब उसी घी में फूला हुआ जो भी सूजी था जिसे मैं सोक करके रखी थी उसे मैं डाल दूँगी और बहुत अच्छे से इसे लो फ्लेम पे ही मिक्स करूँगी। मिक्स करते हुए इसे बहुत अच्छे से भुनूँगी लो फ्लेम पे ही। इसे मैं सात से आठ मिनट तक बहुत अच्छे से भुनी थी लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो देख सकते हैं आप, लगातार हाथ चलाते हुए इसकी करनी है भुनाई, वरना ये बहुत जल्दी तली पकड़ने लगता है, यानी कि नीचे से बहुत जल्दी ये जलने लगता है। इसलिए लगातार हाथ को चलाते रहिएगा। दूध में भींगी हुई सूजी है और घी में भुन रही है और खुशबू पूरे घर में बिखरी हुई है। बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है जब तक सूजी भुन रहा है। मैं इधर लूँगी एक मिक्सर जार और उसमें डालूँगी चीनी, आधा कप भर के चीनी है और इसमें चार हरी हरी इलायची डालूँगी और इसको फाइन पाउडर बना लूँगी। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये बन गया फाइन पाउडर। इन सभी को मैं भुनते हुए सूजी में डाल दूँगी और साथ ही साथ मैं डाल रही हूँ one fourth cup milk powder और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लूँगी।
milkpowder की क्वांटिटी आप बढ़ा भी सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं सभी को बहुत अच्छे से मिक्स कर दी हूँ। milkpowder डालने का यही पर्पज़ है कि इसमें एक मावे वाला टेस्ट आने लगता है। लास्ट में मैं डाली हूँ एक चम्मच घी, और लास्ट में घी इसलिए डाली हूँ, इसमें शाइनिंग बहुत अच्छी आती है, इसलिए मैं लास्ट में एक चम्मच घी डाली हूँ। और इसको बहुत अच्छे से मिक्स करूँगी। और साथ ही साथ जो हमने dry fruits रोस्ट करके रखा हुआ था, फ्राई करके रखा हुआ था, उसे डाल दूँगी और इसे मिक्स करके गैस का फ्लेम ऑफ कर दूँगी। गैस का फ्लेम हो गया है ऑफ। अब इसको पूरी तरीके से ठंडा होने दूँगी। हल्का ठंडा होगा तो भी आप लड्डू बना सकते हैं। तो ये ठंडा हो गया है। अब मैं इसकी बनाऊंगी लड्डू। आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा जो भी साइज़ देना हो दे सकते हैं। तो ये सारे लड्डू बनके हो गए हैं रेडी। बहुत ही टेस्टी लड्डू बना है फ्रेंड्स, एकदम मावा वाला टेस्ट आ रहा है, जिससे लग रहा है मैं मावा वाला लड्डू खा रही हूँ। बहुत ही मज़े का और बहुत ही कम सामान के साथ घर पे बहुत आसानी से ये बन के रेडी हो जाता है। तो अगर आप मीठा बनाना चाहते हो, मन कर रहा है, नहीं भी मन कर रहा है फ्रेंड्स, तो एक बार इसे बना के ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और आपको ये लड्डू की रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।